दोस्तों, आपको whatsapp में अपना लास्ट सीन हाइड करना हो या फिर आपका जो रीड रिसिप्ट है ब्लू टिक वाला उसको हाइड करना हो, वो कैसे करना है वो तो आपको पता ही होगा। लेकिन whatsapp में अभी बहुत ही बड़ा अपडेट आया है, बहुत ही मेजर अपडेट आया है, जिसकी मदद से आप अपना जो ऑनलाइन स्टेटस है ना उसको भी हाइड कर सकते हैं। मतलब आप whatsapp में ऑनलाइन रहेंगे, आप किसी को मैसेज करेंगे, लेकिन आपका जो स्टेटस है ना वो ऑनलाइन नहीं दिखाएगा और लास्ट सीन भी नहीं दिखाएगा। ये मेजर अपडेट अभी रोल आउट हुआ है और कुछ कुछ यूज़र्स को अभी मिल चुका है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आपको ये कैसे करना है। आप किसी को मैसेज करेंगे, आप ऑनलाइन रहेंगे whatsapp में, फिर भी आपका whatsapp online नहीं दिखाएगा। इस वीडियो में आपको एक बोनस ट्रिक भी बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा आप एंड तक देखिएगा। तो दोस्तों, आपको लास्ट सीन कैसे हाइड करना है उसके लिए तो आपको सबसे पहले अपना whatsapp है उसको ओपन करना है और उसके बाद आपको क्या करना है, ये थ्री डॉट्स में जाना है और उसके बाद यहाँ पे आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपल सेटिंग्स में जाना है। वहाँ पे आपको एक प्राइवेसी का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इस वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे आपको एक लास्ट सीन एंड ऑनलाइन का एक ऑप्शन मिल जाएगा। दोस्तों, ये वाले ऑप्शन में आप जाएंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे ऐसा कुछ एक सेटिंग आपको देखने के लिए मिलेगा जिसमें कि लिखा होगा माई कॉन्टैक्ट, इस पर टिक होगा और एवरीवन पे टिक होगा। आपको यहाँ पे क्या करना है, अपना ऑनलाइन स्टेटस को हाइड करने के लिए सबसे पहले तो यहाँ पे who can see my last seen पे नोबडी कर देना है और सेकंड यहाँ पे who can see I am online पे सेकंड वाला जो ऑप्शन दिख रहा है आपको सेम एज लास्ट सीन, इस पे क्लिक कर देना है। इतना सब कुछ करने के बाद और कुछ नहीं करना है, सिंपल बैक आ जाना है। और अब अभी मैं आपको दिखा देता हूँ दोनों मोबाइल अपना साइड बाय साइड। तो यहाँ पे देखिए मैं मैसेज कर रहा हूँ और यहाँ पे सेकंड वाले मोबाइल में मेरा ऑनलाइन स्टेटस शो नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, ये whatsapp का एक बग है या फिर ये नया फीचर है ये तो नहीं पता है, लेकिन इस ट्रिक को आप यूज़ करके अपना जो ऑनलाइन स्टेटस है उसको हाइड कर सकते हैं। दोस्तों, अब चलिए बढ़ते हैं अपने बोनस ट्रिक की तरफ। आपको पता ही होगा कि whatsapp में एडिट मैसेज का ऑप्शन आ गया है, आप कोई भी मैसेज सेंड करेंगे उसको एडिट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अभी तक ऐसा कोई भी ट्रिक नहीं आया है जिसकी मदद से आप कैसे पता कर सकते हैं कि एडिट करने से पहले वो मैसेज क्या था, वो कैसे आप देख सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले तो एक एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत पड़ेगी। वो कौन सी एप्लीकेशन इस वीडियो में आपको आगे पता चल जाएगा। और उसके बाद सिंपली आपको उस एप्लीकेशन को ओपन करना है और आपको ओपन करने के बाद यहाँ पे ये जो ऑप्शन है ना, ये पहले से ऑफ रहेगा, सिंपल आपको इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करेंगे पहली बार तो आपको नोटिफिकेशन का एक्सेस देना होगा, सिंपल आप इसको नोटिफिकेशन का एक्सेस दे दीजिएगा। उसके बाद अभी क्या करना है, आपको और कुछ नहीं करना है, इस एप्लीकेशन को क्लोज करके रख देना है। अभी क्या होगा कि अभी जैसे कि मान लीजिए मैं कोई एक मैसेज कर रहा हूँ हाई लिख के, ठीक है, और यहाँ पे मेरा ये मैसेज आ चुका है। अभी मैं ये वाला जो मैसेज है ना इसको एडिट कर रहा हूँ, तो अभी यहाँ पे मैं इसको एडिट कर देता हूँ कुछ भी लिख के, इसके आगे मैं कुछ भी लिख दे रहा हूँ और सेंड कर दे रहा हूँ। इसके बाद क्या हुआ कि यहाँ पे ये वाला जो एप्लीकेशन है ना वो ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा कि आपके whatsapp में किसी ने मैसेज को एडिट करके भेजा है और वो सेम आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन में भी दिख जाएगा कि यहाँ पे किसने ये मैसेज को एडिट करके भेजा है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो ट्रिक है ना, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद ही काम करेगी, इससे पहले कोई भी edited message होगा ना वो आपको यहाँ पे नहीं दिखेगा, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों बस आज के इस वीडियो में इतना ही। आपको कैसा लगा हमारा आज का ये वीडियो comment करके जरूर बताइएगा और साथ ही हमारे इस वीडियो को जल्द से एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आपसे ऐसे ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग नए वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।